नमस्कार दोस्तों, मैं Om Prakash Goswami education to all YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम हिंदी क्लास ट्वेल्थ सत्र 2022-23 पाठ्यक्रम अंक विभाजन एवं पेपर फॉर्मेट की बात करेंगे। दोस्तों, यह प्रश्न पत्र 80 अंक का 80 मार्क्स का होगा और तीन घंटे का होगा। बाकी 20 अंक का श्रवण वाचन एवं परियोजना कार्य होगा। श्रवण यानी लिसनिंग टेस्ट पाँच अंक का, वाचन यानी स्पीकिंग टेस्ट पाँच अंक का और परियोजना कार्य फाइल यानी प्रोजेक्ट वर्क फाइल दस अंक की होगी। दोस्तों, श्रवण वाचन एवं परियोजना कार्य फाइल का मूल्यांकन विद्यालय स्तर पर संबंधित विषय अध्यापक द्वारा ही किया जाएगा। इस तरह से 80 मार्क्स का आपका बोर्ड पेपर और 20 मार्क्स का आपका श्रवण वाचन और परियोजना कार्य, इस तरह से कुल अंक हुए 100। दोस्तों, इस प्रश्न पत्र में दो खंड होंगे, खंड अ और खंड ब। खंड अ में पैंतालीस, फोर्टी फाइव एमसीक्यू टाइप प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनमें से 45 में से आपको 40 प्रश्नों के ही उत्तर देने होंगे। खंड ब में वर्णनात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे, प्रश्नों में उचित आंतरिक विकल्प यानी ऑप्शन भी दिए जाएंगे। दोस्तों, इस प्रश्न पत्र का जो पहला प्रश्न होगा वो अपठित गद्यांश एवं पद्यांश से संबंधित होगा। प्रश्न एक के अ में एक अपठित गद्यांश होगा जो कि 10 अंक का होगा और जिस पर आधारित एक एक अंक के एमसीक्यू टाइप 10 प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रश्न एक का जो ब प्रश्न होगा उसमें दो अपठित पद्यांश पूछे जाएंगे, जिनमें से कोई एक आपको करना होगा। दो अपठित पद्यांशों में से कोई एक करना होगा जो कि पाँच अंक का होगा और एक एक अंक के एमसीक्यू टाइप पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे। अगला जो प्रश्न होगा वो अभिव्यक्ति और माध्यम के टॉपिक पर आधारित एक एक अंक के एमसीक्यू टाइप पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे, पाँच अंक के। अगला प्रश्न पाठ्यपुस्तक आरोह भाग दो से बहुविकल्पात्मक प्रश्न यानी एमसीक्यू टाइप प्रश्न होंगे जो इस तरह से होंगे। प्रश्न संख्या तीन का अ, इसमें पठित काव्यांश पर पांच बहुविकल्पी यानी एमसीक्यू टाइप पांच प्रश्न पूछे जाएंगे एक एक अंक के। यानी जो आरोह भाग दो से जो कविताएं हैं सिलेबस में, पाठ्यक्रम में जो कविताएं हैं उनमें से कोई एक काव्यांश यानी पद्यांश आएगा और उस पर आधारित एमसीक्यू टाइप पांच प्रश्न पूछे जाएंगे एक एक अंक के। उसी तरह से प्रश्न संख्या तीन का ब, इसमें पठित गद्यांश पर आधारित पांच बहुविकल्पी प्रश्न होंगे एमसीक्यू टाइप, यानी जो पाठ्यक्रम में आरोह भाग दो से जो गद्य पाठ हैं उनमें से कोई एक गद्यांश होगा और उस पर आधारित एमसीक्यू टाइप एक एक अंक के पांच प्रश्न होंगे। तो इस तरह से पठित काव्यांश पाँच अंक का और पठित गद्यांश पाँच अंक का। प्रश्न संख्या जो चार है वह पूरक पाठ्यपुस्तक वितान भाग दो से बहुविकल्पात्मक प्रश्नों से संबंधित होगा। ये दस अंक के प्रश्न होंगे और एक एक अंक के एमसीक्यू टाइप दस प्रश्न पूछे जाएंगे वितान भाग दो के संबंधित पाठों से संबंधित, जो कि पाठ्यक्रम में इस बार रखे गए हैं सीबीएसई के द्वारा। इसके बाद दोस्तों खंड ब, प्रश्न पत्र के खंड ब में जो पांचवा प्रश्न होगा, जो खंड ब है वो कैसा होगा, वर्णनात्मक होगा, लिखित होगा। और प्रश्न संख्या पाँच का जो पहला प्रश्न है वह रचनात्मक लेखन से संबंधित होगा। कोई चार टॉपिक दिए गए होंगे जिनमें से किसी एक टॉपिक पर लगभग 120 शब्दों में आपको रचनात्मक लेखन करना होगा, लेख लिखना होगा, रचनात्मक लेख लिखना होगा, जो कि सिक्स मार्क्स का छः अंक का होगा। प्रश्न संख्या पाँच का जो दूसरा प्रश्न है वह है कहानी का नाट्य रूपांतरण या रेडियो नाटक या अप्रत्याशित विषयों पर लेखन पर आधारित दो प्रश्न होंगे तीन तीन अंक के, जिनमें विकल्प दिए गए होंगे, ऑप्शन दिए गए होंगे और ये तीन तीन अंक के दो प्रश्न करने होंगे। तो इस तरह से छः अंक इनके हुए, कहानी का नाट्य रूपांतरण, रेडियो नाटक, अप्रत्याशित विषयों पर लेखन से संबंधित। प्रश्न संख्या पाँच का जो तीसरा है वह पत्रकारिता और जनसंचार माध्यमों के लिए लेखन पर आधारित तीन में से दो प्रश्न करने होंगे जो चार चार अंक के होंगे। इस तरह से ये दो अंक, दो प्रश्न, चार चार अंक के दो प्रश्न यानी आठ अंक ये हुए आपके। अगला जो प्रश्न है प्रश्न संख्या छः आरोह भाग दो से संबंधित, इसमें प्रश्न संख्या छः के प्रश्न एक में काव्य खंड पर आधारित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने होंगे लगभग सिक्सटी वर्ड्स में, साठ शब्दों में, और यह प्रश्न तीन तीन अंक के होंगे, यानी तीन प्रश्न आएंगे, तीन में से दो प्रश्नों का जवाब देना होगा, हल करने होंगे, जो कि तीन तीन अंक के होंगे, तो छः अंक के हुए। प्रश्न संख्या सिक्स का जो दूसरा प्रश्न है वह काव्यखंड पर आधारित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग चालीस शब्दों में देने होंगे, यानी तीन प्रश्न होंगे दो दो अंक के, जिनमें से आपको दो प्रश्न करने हैं, तो चार अंक यह हुए। यानी कविताओं से संबंधित जो प्रश्न है वह तीन तीन अंक के दो प्रश्न करने होंगे और दो दो अंक के दो प्रश्न करने होंगे। इस तरह से कविताओं से संबंधित जो प्रश्न है प्रश्न पत्र में दस अंक के आएंगे। उसी तरह से छठे का जो तीसरा प्रश्न है उसमें गद्य खंड पर आधारित तीन प्रश्नों में से कि नहीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग साठ शब्दों में देने होंगे, जो कि तीन तीन अंक का होगा, छः अंक के दो प्रश्न। और प्रश्न संख्या छः का जो चार है वह गद्य खंड पर आधारित तीन प्रश्नों में से कि नहीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग चालीस शब्दों में देना होगा, जो कि दो दो अंक के होंगे। यानी काव्य खंड की तरह कविताओं से कविताओं पर आधारित जो प्रश्न आएंगे तीन तीन अंक के दो प्रश्न करने होंगे और दो दो अंक के दो प्रश्न करने होंगे, यानी कुल दस अंक के प्रश्न आएंगे कविताओं पर आधारित। उसी तरह से जो गद्य खंड है, गद्य पाठ है, गद्य भाग है आरोह भाग दो का, उसके गद्य पाठों पर आधारित तीन तीन अंक के दो प्रश्न करने होंगे और दो दो अंक के दो प्रश्न करने होंगे। इस तरह से दस अंक के गद्य पाठों से संबंधित प्रश्न आएंगे और दस अंक के पद्य पाठ यानी कविताओं से संबंधित प्रश्न आएंगे। अगला है श्रवण तथा वाचन। इसके बारे में पूर्व में ही बता चुका हूँ कि पाँच अंक का श्रवण यानी लिसनिंग टेस्ट और पाँच अंक का वाचन यानी स्पीकिंग टेस्ट, ये विद्यालय स्तर पर संबंधित विषय अध्यापक के द्वारा ही लिया जाएगा। परियोजना कार्य दस अंक का होगा और इसका मूल्यांकन भी श्रवण वाचन की तरह परियोजना कार्य का भी मूल्यांकन विद्यालय स्तर पर संबंधित विषय अध्यापक के द्वारा ही किया जाएगा। इस तरह से 80 मार्क्स का पेपर हुआ आपका और 20 मार्क्स का श्रवण तथा वाचन और परियोजना कार्य हुए। इस तरह से 80 प्लस 20 कुल अंक हुए आपके 100। इसमें आप देख सकते हैं जो टॉपिक हटा दिए गए हैं आरोह भाग दो से काव्य खंड से गजानन माधव मुक्तिबोध जी की सहर्ष स्वीकारा है कविता हटा दी गई है इस बार के लिए। और फिराक गोरखपुरी के दो टॉपिक हैं, गजल और रुबाइयाँ। तो रुबाइयाँ पाठ्यक्रम में है, गजल को इस बार के लिए 2022-23 के लिए हटा दिया गया है। गद्य खंड से विष्णु खरे जी का जो टॉपिक है, पाठ है, चार्ली चैपलिन यानी हम सब और रजिया सज्जाद जहीर की नमक कहानी, ये दो टॉपिक गद्य खंड से आरोह भाग गद्य खंड से हटाया है। बाकी वितान भाग दो से डायरी के पन्ने, एन फ्रैंक का टॉपिक है डायरी के पन्ने, जो चौथा पाठ है। वितान में टोटल चार टॉपिक हैं, सिल्वर वेडिंग, जूज, अतीत में दबे पाम और डायरी के पन्ने। तो सत्र 2022-23 के लिए सीबीएसई के द्वारा डायरी के पन्ने पाठ को वितान से हटा दिया गया है। यानी इस प्रकार वितान से सिल्वर वेडिंग, जूज और अतीत में दबे पाम, इन तीन पाठों से दस प्रश्न आएंगे जो कि एक एक अंक के होंगे और एमसीक्यू टाइप होंगे दस अंक के। तो यह था दोस्तों पाठ्यक्रम अंक विभाजन एवं 2022-23 का पेपर format. All the best, good luck, thank you very much. जय हिंद, धन्यवाद।